डिस्कस करेंगे density of a unit shell. आप सभी को पता है डेंसिटी को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं मास पर यूनिट वॉल्यूम से। तो m है आपका mass of the unit shell और v है आपका volume of the unit shell. यहाँ पर मैंने एक यूनिट शेल ड्रॉ करी है। इस यूनिट शेल की जो एजेस हैं, लेंथ, विड्थ और हाइट, तीनों ही कितनी है आपकी ए। तो वॉल्यूम ऑफ यूनिट शेल कैसे होगा आपका, फॉर्मूला क्या है, length into width into height. तो ये हो जाएगा A into A into A is equal to कितना आ जाएगा ये आपका ए क्यूब। तो ये आपने ध्यान रखना है कि जो यूनिट शेल का वॉल्यूम होगा वो कितना होगा आपका ए क्यूब। अब बारी आती है मास की। तो इस यूनिट शेल का जो मास होगा वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि इस यूनिट शेल में कितने एटम्स हैं और एक एटम का मास कितना है। ठीक है, जो ये जेड है, जेड यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है number of atoms in unit shell, और एम क्या है आपका मास ऑफ वन एटम। अब जो जेड की वैल्यू है वो डिपेंड करती है कि अरेंजमेंट कौन सा है एटम्स का। अगर वो अरेंजमेंट एफसीसी है तो जेड की वैल्यू होगी 4, ये आपको क्वेश्चन में दिया होगा, ठीक है, जो numerical इस पर आएगा। उसी तरह से अगर अरेंजमेंट आपका बीसीसी है तो वैल्यू होगी जेड की 2, और अगर आपका जो अरेंजमेंट है वो सिंपल यूनिट सेल है तो जेड की वैल्यू कितनी होगी आपकी 1। उसके बाद बात आती है M, mass of one atom. तो वन एटम का मास आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, यह आपने प्लस वन में किया हुआ है। तो हम लेंगे एटॉमिक मास और उसको डिवाइड कर देंगे एवोगैड्रो नंबर से, तो वो आ जाएगा उस एटम का मास, सिंगल एटम का मास। जैसे कार्बन है, मैं एग्जांपल ले रहा हूं आपको, जैसे कार्बन है, कार्बन का एटॉमिक मास कितना है 12। अगर हम उसको एवोगैड्रो नंबर से six point zero two two into ten raise to power twenty three से अगर हम उसे डिवाइड कर दें तो वो आ जाएगा mass of one carbon atom. तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। तो हमने ये निकाल लिया volume of unit shell A cube, mass of unit shell ये हमने निकाल लिया जेड इंटू एम। जेड क्या है आपके नंबर ऑफ एटम्स जो अरेंजमेंट पे डिपेंड करेंगे, और स्मॉल एम क्या है मास ऑफ सिंगल एटम।
अब आप सभी को पता है जो डेंसिटी होगी वो किसके बराबर होगी, mass of unit shell upon volume of unit shell. तो मास ऑफ यूनिट शेल की वैल्यू रखो जेड इंटू एम जो हमने पहले कैलकुलेट करी थी, और नीचे वैल्यू है ए क्यूब वॉल्यूम की। स्मॉल एम को हम क्या लिख सकते हैं, capital M upon N A. What is capital M? Mass of atomic mass, sorry atomic mass. अगर आप उसको किससे डिवाइड कर दो, एवोगैड्रो नंबर से डिवाइड कर दो, तो वो क्या आ जाएगा आपका मास ऑफ सिंगल एटम। तो ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, D is equal to Z M upon A cube N A. अब जो यूनिट होती हैं डेंसिटी की, आप सभी को पता है वो कौन सी है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये जो डेंसिटी का फॉर्मूला लगेगा Z into M upon A naught cube into N A, ये कब लगेगा, जब आपकी जो यूनिट्स हैं, ठीक है, मास की यूनिट ग्राम और किलोग्राम में दे रखी हो, ठीक है, और जो आपकी एज है ए वो सेंटीमीटर या मीटर में दे रखी हो, ये आपने ध्यान रखना, ये फॉर्मूला तभी लगेगा। लेकिन यदि आपको जो एज है उसकी जो यूनिट है वो पीकोमीटर में दे रखी है, पीएम पीकोमीटर, एक पीकोमीटर किसके बराबर होता है, ten raise to power minus twelve metre, ठीक है। तो हम इसे अगर सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। तो one picometre is equal to ten raise to power minus ten centimetre हो जाएगा। तो यहाँ पर नीचे एक टर्म और जुड़ जाएगी और वो जुड़ेगी ten raise to power minus thirty, क्योंकि हमने क्यूब करना है, ठीक है, पीकोमीटर का हमने क्यूब करना है, तो नीचे क्या जुड़ जाएगा आपका ten raise to power minus thirty. तो ये फॉर्मूला आपने कब यूज़ करना है, जब ए की वैल्यू कि, किस में दे रखी हो, पीकोमीटर में। यदि एज की वैल्यू सेंटीमीटर या मीटर में दे रखी है तब आपको ten raise to power minus thirty use करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम कुछ ऐसी बातें करेंगे जो इन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करेंगे।
आपको क्वेश्चन में ये दिया हो सकता है कि a ionic compound A positive and B negative have FCC arrangement. कौन सा अरेंजमेंट? एफसीसी या N A C L type arrangement, ये दिया हो सकता है। एक आयनिक कंपाउंड है जिसका जो अरेंजमेंट है वो कैसा है, एन ए सी एल की तरह, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जो जेड की वैल्यू है एफसीसी में कितनी होती है, चार, ठीक है, आपने चार पुट करनी है। उसी तरह से आपको क्वेश्चन में दिया हो सकता है कैटायन और एनायन के बीच की दूरी। आपको याद रखना ये एज नहीं है, ए की वैल्यू नहीं है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में दिया होगा केवल कैटायन और एनायन के बीच की दूरी, तो वहां पर एज निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, टू इंटू डी करना पड़ेगा। डी क्या है आपका, distance between cation and anion, जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है। क्योंकि डेंसिटी में आपने वैल्यू जो पुट करनी है वो किसकी पुट करनी है, ए की, और आपको क्वेश्चन में ए नहीं दिया हुआ है, आपको क्वेश्चन में केवल क्या दिया हुआ है, distance between cation and anion. तो आपने जब ए निकालना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस डिस्टेंस का डबल करना पड़ेगा, ठीक है। उसी तरह से यदि क्वेश्चन में N A C L type structure या फिर Z N S type structure अगर दे रखी हो तो जेड की वैल्यू कितनी पुट करनी है आपने, फोर, ठीक है। अगर क्वेश्चन में C S C L type structure हो तो आपने जेड की वैल्यू कितनी पुट करनी है, वन। यहां पर भी एक बात और ध्यान रखनी है, यदि आपको कोई एलिमेंट दिया हुआ है, ठीक है, ये तो है आपके ionic compound, C S C L ionic compound है। अगर कोई एलिमेंट अरेंज्ड है किस अरेंजमेंट में, बी सी सी अरेंजमेंट में, तो वैल्यू आपने पुट करनी है कितनी, टू। ऊपर वाला जो फॉर्मूलाज हैं उसमें जो, आइए अब हम डेंसिटी पे कुछ numerical करते हैं। तो यहाँ पर numerical है सिल्वर फॉर्म सीसीपी अरेंजमेंट। जो सीसीपी अरेंजमेंट होता है वो एफसीसी के इक्विवेलेंट होता है, तो यहाँ से आपकी जेड की वैल्यू निकल जाएगी जो कि कितनी होगी, फोर। आपको एज लेंथ दी हुई है 408.6 पिकोमीटर।
तो पिकोमीटर दिया हुआ है तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा ten raise to power minus thirty वाला, ठीक है। डेंसिटी आपने कैलकुलेट करनी है, मास दे रखा है atomic mass one hundred seven point nine unit, तो डेंसिटी का फॉर्मूला लगा दीजिए, Z into M upon A cube into N A into ten raise to power minus thirty. Z आपको पता है फोर है, एम क्या है atomic mass one hundred and seven point nine unit है, ए आपकी एज है four hundred eight point six का क्यूब हो जाएगा, एन ए आपका एवोगैड्रो नंबर है six point zero two two into ten raise to power twenty three और साथ में ten raise to power minus thirty. इसको आप सॉल्व करें, आपका आंसर आ जाएगा। एक चीज़ और ध्यान देनी है आपको, कई बार सवाल में आपको एज नहीं दिया होता, ठीक है, आपको दिया होता है नियरेस्ट नेबर, नियरेस्ट नेबर होता है डी, डी की वैल्यू दी होगी, ठीक है, लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या चाहिए, ए। अगर अरेंजमेंट आपका सिंपल है तब तो वहाँ पर डी और ए की वैल्यू सेम होगी, मतलब एज और नियरेस्ट नेबर बिल्कुल सेम वैल्यू होगी। अगर आपका अरेंजमेंट एफ सी सी दे रखा है और आपको क्वेश्चन में केवल नियरेस्ट नेबर का डिस्टेंस दे रखा है तो वहाँ पर आपको एज निकालने के लिए इस फॉर्मूले का यूज़ करना पड़ेगा, D is equal to A upon under root two, ठीक है। उसी तरह से बॉडी सेंटर्ड का केस है, ठीक है, तो यहाँ पर डी का यूज़ करके आप ए कैलकुलेट कर सकते हो। उसी तरह से मान लीजिए आपको क्वेश्चन में रेडियस दी हुई है उस एटम की जो एटम उस यूनिट सेल में अरेंज है, तो आप इधर वाले फॉर्मूलाज का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सिंपल के लिए अलग, अलग अरेंजमेंट है, फेस सेंटर्ड के लिए अल, अलग अरेंजमेंट है और बॉडी सेंटर्ड के लिए अलग से अरेंजमेंट है, या फिर कह सकते हो आप अलग फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले पर भी हम एक numerical करते हैं। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन है, देखिए, sodium has a BCC arrangement, body centred arrangement दे रखा है और नियरेस्ट नेबर डिस्टेंस दे रखी है, यहाँ पर डी की वैल्यू दे रखी है ना कि ए की। तो हम बीसीसी अरेंजमेंट में डी और ए में रिलेशन देख लेंगे, जो कि है A is equal to two upon under root three D, ये रिलेशन है। तो यहाँ पर आप डी की वैल्यू पुट करो तो किसकी वैल्यू निकल जाएगी, ए की। तो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर जो ए की वैल्यू निकलेगी वो निकलेगी four two two point five picometre. तो ये ए की वैल्यू आ गई आपकी, ठीक है। अरेंजमेंट आपका बीसीसी है, ठीक है, और ये एलिमेंट है, तो जेड की वैल्यू कितनी होगी, टू, ठीक है। अगर ये कोई आयनिक कंपाउंड होता तो हम जेड की वैल्यू कितनी लेते, वन। तो अब फॉर्मूला लग जाएगा आपका, rho is equal to Z into M upon A cube into N A into ten raise to power minus thirty. Z की वैल्यू टू हो जाएगी आपकी, एम की वैल्यू सोडियम है, सोडियम का जो एटॉमिक मास है वो कितना है, ट्वेंटी थ्री। उसके बाद ए क्यूब एज है आपका कितना है, 365.9 का क्यूब हो जाएगा, एन ए की वैल्यू आपको पता ही है, into ten raise to power minus thirty. इसी तरह से एक क्वेश्चन और है, यहाँ पर हमने कैलकुलेट करना है एवोगैड्रो नंबर, ओके। और यहाँ पर क्या दिया हुआ है, डेंसिटी दी हुई है एन ए सी एल की 2.16 और डिस्टेंस दिया हुआ है एन ए पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव का कितना, distance between sodium positive and, uh, chlorine negative 281 picometre. ये हम, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि डिस्टेंस भी दी हो सकती है। तो वहाँ पर एज निकालने के लिए आप क्या करोगे, two into distance between cation and anion, ये हमने फॉर्मूला आगे करा था। तो जब आप 281 से इसको मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये आ जाएगा आपका 562, तो ये एज की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो आपको रो is equal to लिखो, फॉर्मूला लिखो, rho is equal to Z into M upon A cube into N A into ten raise to power minus thirty. देखिए रो की वैल्यू आपको दे रखी है, जेड की वैल्यू आपको पता लग गई, क्योंकि, अ, जो आपका N A C L structure होती है, ठीक है, उसमें जेड की वैल्यू 4 होती है, क्योंकि एन ए सी एल का कैसा अरेंजमेंट होता है आपका एफ सी सी, तो जेड की वैल्यू 4 हो गई, ठीक है। एम मास, एन ए सी एल का मास कितना होगा आपका 58.5, ठीक है। 23 आपका सोडियम का हो गया और 35.5 आपका क्लोरीन का हो गया, तो टोटल मास कितना हो गया 58.5, तो एम की वैल्यू 58.5 हो जाएगी। ए क्यूब, ए की वैल्यू क्या निकाली हमने, 562 निकाली है, तो इसका क्यूब हो जाएगा। एन ए क्या आपका एवोगैड्रो नंबर है और into ten raise to power minus thirty, इसको आप सॉल्व करें, ठीक है, आपको आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। हमने यहाँ पर निकालना है एन ए, तो एन ए की वैल्यू लगभग एवोगैड्रो नंबर के बराबर ही आएगी, यहाँ पर डेंसिटी आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं।